हम लोगों ने सोचल मीडिया के माध्यम से भी जल्द से जल्द कारवाई की मांग की है और आप लोगों के पास सुबह से लेकर अब तक घटना होने के बाद से जानकारी आने के बाद से लेकर अब तक की भी सूचना होगी कुछ गिरफ्तारी हुई है कुछ और हो रही है यह बिल्कुल भी माफ करने लायक घटना नहीं है इसमें मुझे पूरा भरोसा है कि कुछ और समय के बाद सारी गिरफ्तारिया भी हो जाएंगे और सक से सजा उन लोगों को हो इसकी मांग हम लोग अल्यडी कर रहे हैं हम लोग कि देवभवा के कह करके हम लोग लोगों को बुला रहे हैं वह इस तरह कि घटना किसी महिला के साथ हो जाए बहुत ही गलत है लेकिन अब इसमें जो सक्त से सक्त कारवाई हो सकती है वह हम लोग सुनुश्चतार आते हैं तो परशासन के तो वो काडिडेट मेरा से रहे हैं अब यह तो सभी कुछ जांच का विशय है सरकार अपने तरफ से इस बात की बारे में लगी और मुझे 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 खुद इस विशय को देख रहे हैं खोड़ा सा समय मुझे लगता है कि और कसाशन को देना चाहिए कि तमाम गिरफतारिया और इसमें कोई भी दोशी तो उसको कड़ी से कड़ी सजा दी जाएगी अगर विपक्ष का अधिकार है कि वो मांग करें तो उसमें कोई गलत बात नहीं है महिला का मामला है इसमें कोई राजनीती नहीं होने चाहिए मेरा वस इतना ही क्या ना सक से सक फासी तो मुझे लगता है कम है एक महिला होने के नाते मैं आपसे कह सकती हूं कि इस तरह की घटना किसी भी महिला को मुझे लगता है जीते जी मार देने उसको फासी अगर दे दिया जाए तो शायद आसान है लेकिन इस तरह की घटना के बाद समाज में रहना और उ किसी की मांग हम लोगे सर्टार के सामने रखिए